Welcome to foodies food court channel. आज मैं आपके साथ Bihar की बहुत ही पारंपरिक और स्वादिष्ट आद्रा थाली की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जिसमें दाल की पूड़ी, Kheer और आम का बहुत ही अलग महत्व होता है। तो चलिए इसे बनाते हैं। सबसे पहले यहाँ हमने एक कप चना दाल लिया है। इसके बाद पानी से अच्छी तरीके से वॉश करके चार घंटे के लिए सोक होने के लिए रख देंगे। इसके बाद फिर हमने एक कुकर में डाला है सरसों का तेल, जीरा, तेज़पत्ता, हरी मिर्च, कटा हुआ अदरक और लहसुन। इसे अच्छी तरीके से भून लेना है। फिर हमने इसमें डाला है भिंगोया हुआ चना। इसे भी मिक्स कर लेना है और तीन से चार मिनट तक रोस्ट कर लेना है। इस तरीके से रोस्ट करने के बाद हमने इसमें डाला है नमक और हल्दी पाउडर। इसे भी मिक्स कर लेंगे। दो से तीन मिनट तक हमने इसे रोस्ट किया है, जब तक चना से एक शाइन आने लगे। ये देखिए चना बिल्कुल कुक हो गया है। इसके बाद हमने इसमें डाला है पानी। पानी डालकर ढक कर हमें इसे चार से पाँच सीटी आने तक पकाना है। फिर हमने बनाया है आलू और परवल की सब्ज़ी। Bihar में बहुत ही फेमस है और ये बहुत अच्छे तरीके से बनाया जाता है। सबसे पहले यहाँ हमने आलू को इस तरीके से पील कर लिया है। आलू के छिलकों को हमने अच्छी तरीके से हटा लिया है। साथ ही हमने परवल के छिलके को भी हल्का हल्का हटा लिया। इस तरीके से चाकू की मदद से आप परवल के छिलके को हटा सकते हैं। ये आलू परवल की सब्ज़ी Bihar के हर घर में फेमस है और इसे बहुत ही अच्छे तरीके से बनाया जाता है। मसालों का भरपूर प्रयोग किया जाता है और इसे सरसों के तेल में हम बनाते हैं। इस तरीके से परवल के छिलके को हटा लेने के बाद हमने इसे साइड कर दिया है और आलू को कट कर लेंगे। आलू को इस तरीके से बीच में कट लगाकर हमने इसे मोटा-मोटा कट किया है। आप ज़्यादा पतला ना कट करें। बीच में एक स्लाइस लगाने के बाद हमने इसे तीन भाग में कट कर लिया है। इसी तरीके से सभी आलू को कट कर लेना है और पानी में रख दें और वॉश कर लेंगे। आलू को काटने के बाद आप तुरंत ही इसे पानी में भिगो दें ताकि आलू बिल्कुल भी काला नहीं पड़ता है। इस तरीके से हमने आलू को अच्छी तरीके से वॉश कर अलग रख दिया है। इसके बाद परवल के टिप्स को इस तरीके से कट कर लेना है और बीच में एक चाकू की मदद से स्लाइस लगाना है और हमने इसे मोटा-मोटा ही कट किया है। साइड से बस एक एक मार्क लगाएंगे। इस तरीके से परवल भी कट चुके हैं, इसे भी धोकर अलग रख देंगे। फिर हम मसाला तैयार करेंगे। एक मिक्सर जार में डाला है प्याज, अदरक, लहसुन, लाल मिर्च और कुछ खड़े मसाले। पानी डालकर मसाला तैयार कर लेना है। फिर सरसों के तेल में हमने परवल को फ्राई कर लिया। परवल को हमें अच्छी तरीके से पाँच से सात मिनट तक फ्राई करना है, जब तक इसमें एक कलर ना आ जाए। अच्छी तरीके से परवल फ्राई हो गया है, इसे निकाल लेंगे। फिर सेम तेल में हमने आलू को भी फ्राई कर लिया। आलू को भी अभी हमने गोल्डन होने तक फ्राई किया, यानी पाँच से सात मिनट तक आलू को भी फ्राई कर हमें निकाल लेना है। बचे हुए तेल में हमने डाले खड़े मसाले। अच्छी तरीके से भून लेने के बाद इसमें डाला है तीन कटे हुए प्याज। प्याज को सुनहरा होने तक पकाना है। तीन से चार मिनट तक हमने प्याज को अच्छी तरीके से भून लिया है। फिर इसमें डालेंगे तैयार किया हुआ मसाला।
साथ ही डाला है कटे हुए टमाटर, नमक, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और लाल मिर्च पाउडर। मसालों को मिक्स कर लेना है और सात मिनट तक अच्छी तरीके से मसालों को भूनना है। हमने फ्लेम को मीडियम टू लो रखा है। मसालों को आप जितनी अच्छी तरीके से पकाएंगे ग्रेवी उतनी ही टेस्टी बनती है, उतना ही गाढ़ा बनता है। ढककर हमने मसालों को पकाया है। फिर इसमें डाला है फ्राई किया हुआ आलू और परवल। मिक्स कर लेंगे और आलू और परवल को मसालों के साथ अच्छी तरीके से पाँच से सात मिनट तक कुक होने देना है। इस तरीके से आलू और परवल की बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी तैयार होती है। इसके बाद हमने इसमें डाला है एक कप के करीब पानी। पानी डालकर अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। पानी आप कम या ज़्यादा डाल सकते हैं, अपनी कंसिस्टेंसी के अकॉर्डिंग आप पानी डाल लें। मिक्स कर लेने के बाद ढककर हमने इसे 10 से 15 मिनट के लिए पकने दिया है। लास्ट में धनिया पत्ता डालकर गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। ये देखिए कितना परफेक्ट आलू परवल का सब्ज़ी तैयार हुआ है। आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें। हमारा चना दाल बिल्कुल पककर तैयार हो गया है। ये देखिए पूरी तरीके से चना दाल गल चुका है। इसे स्ट्रेन कर लेंगे और अलग रख देंगे ठंडा होने के लिए। तेज पत्ता निकाल कर हमें मसालों को एक मिक्सर जार में ग्राइंड कर लेना है। दो बार में हमने चना दाल को पीसा था और दरदरा ही रखा था। धनिया पत्ता डालकर इसे मिक्स कर लेना है। इस तरीके से मिक्सचर तैयार हो गया है। अब आटे का डो लेकर इसे इस तरीके से रोल कर लेना है। इसके बाद हमने इसमें डाला है तैयार किया हुआ चना दाल का मिक्सचर। इस तरीके से बॉल्स बनाकर डालेंगे तो ये बिल्कुल फूटेगा नहीं। फिर हल्के हाथों से प्रेस करते हुए हमें इसे रैप कर लेना है। आप ध्यान से इसी तरीके से करेंगे तो चना दाल का पूरी बिल्कुल परफेक्टली बन के तैयार होता है, कोई भी ब्रेक नहीं आएगी। इस तरीके से एक्स्ट्रा आटा निकाल कर प्रेस कर लेना है। हमारे Bihar में इस तरीके से ठोक कर दाल की पूड़ी तैयार की जाती है। हल्के हाथों से इसे इस तरीके से ठोक लिया जाता है। परफेक्ट दाल की पूड़ी तैयार हुई है। इसे गरम-गरम तेल में फ्राई कर लेना है। फ्लेम को आप हाई ही रखें और तीन से चार मिनट तक दोनों साइड से अच्छी तरीके से पकाकर निकाल लें। Adra Nakshatra हिंदू परंपरा में एक पौराणिक महत्व रखता है क्योंकि यह वर्षा ऋतु की शुरुआत का प्रतीक है और चूँकि भोजन हमेशा से ही माँ प्रकृति से प्रभावित रहा है, इसलिए Bihar में इस विशेष समय के दौरान हमारे देवता को Adra Nakshatra की थाली चढ़ाने की प्रथा है। तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.